नमस्कार, आप सभी साथियों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel access academy पर। दोस्तों आज के इस वीडियो में 12460 शिक्षक भर्ती में नवनियुक्त शिक्षक साथियों के Documents Verification से जुड़ी हुई बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी डिस्कस करने वाले हैं। आप सभी साथियों से निवेदन है कि वीडियो को बिना स्किप किए हुए अंत तक देखें, जिससे वीडियो में शेयर की गई सारी जानकारी को आप आसानी से समझ सकें। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। जितने भाई बहन चैनल पर पहली बार विजिट करें, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा लें आगे की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। तो आइए साथियों शुरू करते हैं और देखते हैं 12460 शिक्षक भर्ती में नवनियुक्त शिक्षक साथियों के Documents Verification और पुलिस वेरिफिकेशन से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण अपडेट के बारे में। साथियों जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, किसी भी भर्ती में चयनित वो अभ्यर्थी जिनका ज्वाइनिंग हुआ होता है, उनकी पहली सैलरी डॉक्यूमेंट और पुलिस वेरिफिकेशन की प्रक्रिया कंप्लीट होने के बाद में जारी होती है। और 12460 शिक्षक भर्ती के सभी जनपद के नवनियुक्त शिक्षक साथियों को बेसब्री से इंतजार था Documents Verification के आदेश को लेकर के। दोस्तों 12460 शिक्षक भर्ती में सभी जनपदों में डॉक्यूमेंट और पुलिस वेरिफिकेशन की प्रक्रिया प्रारंभ कर दी गई है और सभी 12460 शिक्षक भर्ती के नवनियुक्त शिक्षक साथी अपने बीआरसी पर संपर्क कर लें और जो भी डॉक्यूमेंटेशन की प्रक्रिया आपको बीआरसी पर निर्देशित की जाए उसके अकॉर्डिंग आगे के प्रोसेस को कंप्लीट करते हुए अपनी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और पुलिस वेरिफिकेशन में सहभागिता सुनिश्चित करें, जिससे आप सभी का ये प्रोसेस जल्द से जल्द कंप्लीट हो सके और आप सभी की पहली सैलरी विभाग की तरफ से जारी की जा सके। दोस्तों अब बात कर लेते हैं 12460 शिक्षक भर्ती के नवनियुक्त शिक्षक साथियों के Documents Verification से जुड़े हुए महत्वपूर्ण आदेश के बारे में और सभी संस्थाओं के बीएसएच को आदेश हुआ जारी, यानी जिन जिन संस्थाओं से आप सभी के Documents Verification होने हैं उनकी तरफ से स्पष्ट दिशा निर्देश जिला बेसिक शिक्षा अधिकारियों को जारी कर दिए गए हैं। सीतापुर बीएसए के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट आदेश जारी हुआ है, तो सब कुछ क्लियर करेंगे। आप सभी लोग वीडियो को लाइक करते हुए दोस्तों में शेयर अवश्य कर दीजिए। तो दोस्तों आप सभी को मैंने बताया था कि 12460 शिक्षक भर्ती में नवनियुक्त शिक्षक साथियों के डॉक्यूमेंट और पुलिस वेरिफिकेशन को लेकर के सभी जिला बेसिक शिक्षा अधिकारियों की तरफ से आदेश जारी किए जाएंगे और उन्हीं के माध्यम से आप सभी का Documents Verification होगा। आपको केवल और केवल जो प्रोसेस बताया जाएगा उसको फॉलो करना है, बाकी अन्य किसी भी प्रकार की प्रक्रिया आपको नहीं अपनानी है, यानी आपको स्वतः Documents Verification का कोई भी प्रोसेस कंप्लीट नहीं करना है। यहाँ पर देख सकते हैं कार्यालय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी चित्रकूट की तरफ से ये 22/7/2024 की डेट में आदेश जारी किया गया था। समस्त खंड शिक्षा अधिकारी ग्रामीण एवं नगर जनपद चित्रकूट, शासनादेश संख्या 33/79-5-2016 4127/2013 दिनांक 15/12/2016 के क्रम में सचिव उत्तर प्रदेश बेसिक शिक्षा परिषद प्रयागराज के पत्रांक बेसिक शिक्षा परिषद 4552-4700/2024 25 दिनांक 21/6/2024 के क्रम में 12,460 सहायक अध्यापक भर्ती प्रक्रिया के संबंध में माननीय सर्वोच्च न्यायालय में योजित सिविल अपील संख्या 4131/2024 उमेश चंद्रा व अन्य बनाम उत्तर प्रदेश राज्य व अन्य में पारित आदेश दिनांक 15/5/2024 के अनुपालन में के संबंध में विद्यालय में आवंटन की कार्रवाई दिनांक 28/6/2024 की गई। तत्क्रम में अधोहस्ताक्षरी के पत्रांक 1846-56/2024-25 दिनांक 28/6/2024 द्वारा अध्यापकों की पदस्थापना की गई। यानी 28/6 को जो स्कूल आवंटन की प्रक्रिया और उसी आदेश के अनुरूप जो है पदस्थापन की प्रक्रिया पूरी की गई है। और उक्त के आलोक में आपको निर्देशित किया जाता है कि पदस्थापित 12,460 शिक्षक भर्ती के समस्त शिक्षक शिक्षिकाओं के समस्त अभिलेखों, पुलिस सत्यापन प्रारूप खंड शिक्षा अधिकारी से प्रतिहस्ताक्षरित मूल रूप में की दो दो छाया पत्रावलियां अधोहस्ताक्षरी कार्यालय को यथाशीघ्र उपलब्ध कराना सुनिश्चित करें, जिससे संबंधित शिक्षक एवं शिक्षिकाओं के समस्त अभिलेखों का सत्यापन कराकर अग्रेतर कार्रवाई संपादित की जा सके। ये बीके शर्मा जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी चित्रकूट की तरफ से आदेश जारी किया गया और इसी तरीके के आदेश सभी जिला बेसिक शिक्षा अधिकारियों की तरफ से जारी किए जाएंगे। अब दोस्तों ये तो हो गया आदेश। अब देख लेते हैं जिन संस्थाओं से आपके Documents Verification होने हैं उनकी तरफ से क्या महत्वपूर्ण निर्देश सभी जो है जिला बेसिक शिक्षा अधिकारियों के लिए जारी किए गए हैं, उन पर नजर डालते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं विस्तृत डिटेल दिया गया है कि जहाँ से आपके Documents Verification होने हैं। तो आप सभी को बता दें आपका कक्षा 10, कक्षा 12 के मार्कशीटों और प्रमाण पत्रों का वेरिफिकेशन होगा। इसके साथ साथ ग्रेजुएशन जो आपने जिस भी यूनिवर्सिटी से किया है वहां से वेरिफिकेशन आपका होगा और इसके साथ साथ टेट या सीटेट का जो भी प्रमाण पत्र आपने लगाया है उसका वेरिफिकेशन होगा और निवास जो है उसका वेरिफिकेशन होगा। इस सारे वेरिफिकेशन होंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले जो है आपके ग्रेजुएशन के Documents Verification को लेकर के महत्वपूर्ण जानकारी, तो यहाँ पर देख सकते हैं विश्वविद्यालय और या संस्थाओं की सूची जो है वो नीचे दी गई है। सबसे पहले विश्वविद्यालय का नाम जिनके द्वारा सत्यापन शुल्क नहीं लिया जाएगा, यानी कुछ यूनिवर्सिटी ऐसी हैं जो आपके Documents Verification के लिए किसी भी प्रकार का शुल्क नहीं लेंगी और कुछ यूनिवर्सिटीज ऐसी हैं जो आपके Documents Verification के लिए शुल्क लेंगी। तो जो यूनिवर्सिटी शुल्क नहीं लेंगी उनके नाम यहाँ पर मेंशन किए गए हैं। लखनऊ विश्वविद्यालय, काशी हिंदू विश्वविद्यालय, महात्मा गांधी काशी विद्यापीठ वाराणसी, डॉक्टर संपूर्णानंद संस्कृत विश्वविद्यालय वाराणसी, वीर बहादुर सिंह पूर्वांचल विश्वविद्यालय जौनपुर, महात्मा ज्योतिबा फुले रुहेलखंड विश्वविद्यालय बरेली, Dayal Bagh educational institute Agra, JLA विश्वविद्यालय मथुरा, चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय मेरठ और डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय फैजाबाद। ये सारी यूनिवर्सिटीज Documents Verification का किसी भी प्रकार का कोई शुल्क नहीं लेंगी। अब बात कर लेते हैं उन यूनिवर्सिटीज ये विश्वविद्यालयों के नाम जिनके द्वारा Documents Verification के लिए शुल्क लिया जाएगा। तो यहाँ पर विश्वविद्यालय का नाम है, शैक्षणिक प्रमाण पत्रों के सत्यापन हेतु निर्धारित सत्यापन शुल्क प्रति प्रमाण पत्र, ये जो शुल्क यहाँ पर मेंशन किया गया है ये प्रति प्रमाण पत्र की बात की गई है। और विश्वविद्यालय द्वारा शुल्क जमा करने हेतु निर्धारित माध्यम यानी किस माध्यम से तैयार जमा किया जाएगा शुल्क। तो इलाहाबाद विश्वविद्यालय प्रत्येक प्रमाण पत्र के सत्यापन के लिए 500 रुपये शुल्क लेगा और ये जो है परीक्षा नियंत्रक इलाहाबाद विश्वविद्यालय के नाम दे जो है डीडी बनेगा, डिमांड ड्राफ्ट से ये फीस जमा होगी। वहीं उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय प्रयागराज की तरफ से प्रत्येक प्रमाण पत्र के लिए 500 रुपये चार्ज रखा गया है। जो भी वित्त अधिकारी उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय प्रयागराज के नाम से डिमांड ड्राफ्ट लगेगा। इसके बाद नेहरू ग्राम भारती विश्वविद्यालय जमुनापुर कोटवा प्रयागराज, इसने भी 500 रुपये पर प्रति प्रमाण पत्र के हिसाब से सत्यापन चार्ज रखा है और ये जो डीडी आपका बनेगा वो बनेगा परीक्षा नियंत्रक नेहरू ग्राम भारती विश्वविद्यालय जमुनीपुर कोटवा प्रयागराज। और अगला जो है सेम हिंगिस बाटम विश्वविद्यालय of agriculture technology and sciences विश्वविद्यालय प्रयागराज, ये भी पर डॉक्यूमेंट 500 रुपये चार्ज रखा है और इसका भी जो डिमांड ड्राफ्ट है वो परीक्षा नियंत्रक सैम हिबिक्स बाटम विश्वविद्यालय of agriculture technology and sciences विश्वविद्यालय प्रयागराज के नाम से बनेगा। वहीं छत्रपति साहू जी महाराज विश्वविद्यालय कानपुर के जो डॉक्यूमेंट है उनके वेरिफिकेशन के लिए पर प्रमाण पत्र 300 रुपये चार्ज रखा गया है और जो आप सभी लोग देख सकते हैं ऑनलाइन बैंक में खाता नंबर है उस पर पैसा जमा किया जाएगा, RTGS के माध्यम से ये पैसा जमा होगा। इसके साथ साथ यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं चंद्रशेखर आजाद कृषि विश्वविद्यालय कानपुर की तरफ से 200 रुपये पर प्रमाण पत्र जो सत्यापन चार्ज है और ये अर्थ नियंत्रक चंद्रशेखर आजाद कृषि विश्वविद्यालय कानपुर के नाम से डिमांड ड्राफ्ट लगेगा। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर विश्वविद्यालय से जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं उनके वेरिफिकेशन के लिए 300 रुपये पर प्रमाण पत्र है। विश्वविद्यालय की वेबसाइट www.dbrau.org.in के लिंक पर ऑनलाइन शुल्क जमा किया जाएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। बुंदेलखंड विश्वविद्यालय झांसी की तरफ से 550 रुपये पर प्रमाण पत्र के हिसाब से जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन फीस है और जो विश्वविद्यालय की वेबसाइट www.bujhansi.ac.in पर स्थित लिंक पर शुल्क जमा किया जाएगा, यानी ऑनलाइन पोर्टल पर शुल्क जमा होगा। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय नई दिल्ली 400 रुपये पर प्रमाण पत्र के हिसाब से शुल्क रखा गया है। परीक्षा नियंत्रक इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय नई दिल्ली के नाम से डिमांड ड्राफ्ट जमा होगा। वहीं हेमवती नंदन बहुगुणा गढ़वाल विश्वविद्यालय श्रीनगर गढ़वाल के जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनके वेरिफिकेशन के लिए 500 रुपये पर डॉक्यूमेंट्स जो है शुल्क है और ये जमा होगा विश्वविद्यालय की वेबसाइट लिंक जो है www.hnbgu.ac.in पर ऑनलाइन शुल्क के माध्यम से। वहीं कुरुक्षेत्र विश्वविद्यालय कुरुक्षेत्र की तरफ से 1650 रुपये पर सर्टिफिकेट रखा गया है और ये भी विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर जाकर के ऑनलाइन या ऑफलाइन डिमांड ड्राफ्ट के रूप में भी सत्यापन शुल्क जमा किया जा सकता है। इसके साथ साथ राजस्थान विश्वविद्यालय के जो भी डॉक्यूमेंट्स लगे हैं भर्ती में उसके लिए 240 रुपये पर प्रमाण पत्र सत्यापन फीस है और विश्वविद्यालय की वेबसाइट जो है उस पर जाकर के ऑनलाइन शुल्क जमा किया जा सकता है या डिमांड ड्राफ्ट के रूप में भी सत्यापन शुल्क जमा किया जा सकता है। वहीं केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड नई दिल्ली की तरफ से 550 रुपये जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन रखा गया और इसके लिए ऑनलाइन नहीं जमा होगा और डिमांड ड्राफ्ट लगेगा पर प्रमाण पत्र के लिए।
इसके साथ साथ अगली जो यूनिवर्सिटी है वो है स्वामी केशवानंद राजस्थान एग्रीकल्चर विश्वविद्यालय बीकानेर। इसने 450 रुपये पर प्रमाण पत्र सत्यापन फीस रखी है और जो आप ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों रूप में जमा कर सकते हैं, यानी ड्राफ्ट भी लग जाएगा और ऑनलाइन साइट पर जाकर के भी शुल्क जमा हो जाएगा। और अगली यूनिवर्सिटी है बरकतुल्लाह विश्वविद्यालय भोपाल, जिसने 300 रुपये पर प्रमाण पत्र सत्यापन शुल्क रखा है, जो विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर जाकर के ऑनलाइन शुल्क जमा होगा। और इसी के साथ साथ आप सभी को बता दें, दीनदयाल उपाध्याय विश्वविद्यालय गोरखपुर की तरफ से 500 रुपये पर प्रमाण पत्र शुल्क रखा गया है और ये भी वहाँ के परीक्षा नियामक अधिकारी जो हैं उनके नाम से ड्राफ्ट बनेगा। तो कुल मिलाकर के ये चीज़ें आप सभी लोगों को क्लियर हो गई होंगी कि किस यूनिवर्सिटी के तरफ से कितनी फीस Documents Verification के लिए पर प्रमाण पत्र रखी गई है और उस हिसाब से आप सभी को शुल्क जमा होगा करना होगा। वहीं यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं कि सत्यापन शुल्क प्रति डिग्री, तो बोर्ड और विश्वविद्यालय का नाम यहाँ पर मेंशन किया गया है और कहा गया है कि प्रति डिग्री कितना शुल्क लगेगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं वित्तीय एवं लेखा अधिकारी छत्रपति साहू जी महाराज विश्वविद्यालय कानपुर प्रति डिग्री 300 रुपये शुल्क रखा गया है, जो RTGS के माध्यम से आप जमा करेंगे। वहीं कुल सचिव अवधेश प्रताप सिंह विश्वविद्यालय सेवा उत्तर प्रदेश और सचिव माध्यमिक शिक्षा परिषद भोपाल, इन सभी के यहाँ पे शुल्क दिए हुए हैं दोस्तों। इसके साथ साथ आप सभी लोग देख सकते हैं कुल सचिव इलाहाबाद विश्वविद्यालय, इनकी तरफ से भी ये शुल्क यहाँ पे सारे मेंशन किए गए हैं। और इसके साथ साथ आप सभी को लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि कुल सचिव दिल्ली विश्वविद्यालय की तरफ से जो भी पूरी डिटेल में यहाँ पे पर डिग्री सत्यापन का चार्ज मेंशन किया गया है। दोस्तों आप सभी लोग अगर इस PDF को प्राप्त करना चाहते हैं तो Telegram channel study with DSR को ज्वाइन कर लें, वहां पर हम इसे अपलोड कर देंगे, जहां पर आप सभी लोग इसे चेकआउट कर सकते हैं। यहां पर आप सभी लोग देख सकते हैं छत्रपति साहू जी महाराज विश्वविद्यालय कानपुर की तरफ से सीतापुर जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी को यह पत्र प्रेषित करते हुए कहा गया है कि अवगत कराना है कि आप द्वारा प्रेषित पत्रांक, यहाँ पे पत्रांक मेंशन किया गया है और दिनांक 26/9/2000 ये पूरा डिटेल द्वारा वांछित सत्यापन की कार्रवाई निम्न प्रपत्रों के अपूर्ण होने के कारण संभव नहीं हो पा रही है। अब कौन कौन से डॉक्यूमेंट जो हैं होने चाहिए Documents Verification के लिए, तो यहाँ पर देखा गया कि सत्यापन हेतु प्रत्येक अभ्यर्थी द्वारा विश्वविद्यालय नियमानुसार यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के खाता संख्या, वित्त अधिकारी छत्रपति साहू जी महाराज विश्वविद्यालय के नाम से RTGS या नेफ्ट या IFSC code ये के माध्यम से अभ्यर्थी के खाते या नियोक्ता के खाते से सत्यापन शुल्क 300 रुपये जमा किया जाना अति आवश्यक है तथा किसी अन्य के खाते से किया गया भुगतान मान्य नहीं होगा। स्नातक में सत्यापन हेतु सुस्पष्ट प्रथम, द्वितीय, तृतीय वर्ष एवं परास्नातक प्रथम एवं द्वितीय वर्ष की अंक तालिकाओं की छाया प्रतियां संलग्न नहीं है। तो ये ध्यान कर लीजिए कि सीतापुर की तरफ से जो भेजा गया था उसमें दिक्कतें आई हैं जिसको कहा गया है। अतः उपरोक्त कमियों को पूर्ण कर पुनः 30 कार्यालयी दिवसों के अंदर उक्त अनुसार अभिलेख या निर्धारित शुल्क सहित उपलब्ध कराने का कष्ट करें, जिससे सत्यापन की कार्रवाई पूरी की जा सके। आदेशानुसार त्रुटिपूर्ण प्रत्यावेदन अथवा अभ्यर्थी के नाम या पिता के नाम अंकों में अंतर आदि की दशा में विश्वविद्यालय उत्तरदायी नहीं होगा।
तो ये पत्र आ चुका है सीतापुर जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी को और इसी तरीके का उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय की तरफ से भी सीतापुर जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी को पत्र प्रेषित कर दिया गया है। और यहाँ पर विषय अंक पत्र या प्रमाण पत्र के सत्यापन कार्य हेतु निर्धारित शुल्क जमा करने संबंधी महोदय आपके पत्रांक संख्या पत्रांक मेंशन किया गया है। 12/7/2022 के संदर्भ में अवगत कराना है कि विश्वविद्यालय में बैंक ड्राफ्ट वित्त अधिकारी उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय प्रयागराज के नाम पर ही दे, आप द्वारा विश्वविद्यालय के नाम दे बैंक ड्राफ्ट प्रेषित किया गया। उक्त सत्यापन है तो भारतीय स्टेट बैंक का ड्राफ्ट संख्या 672606 दिनांक 4/7/2022 रुपया 500 का ड्राफ्ट प्रेषित किया गया, जिसे मूल रूप से आपको वापस किया जा रहा है। अतः निर्धारित शुल्क जो है रुपया 500 का बैंक ड्राफ्ट वित्त अधिकारी उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय प्रयागराज के नाम पर दे हो, शीघ्र प्रेषित करने का कष्ट करें। तो कुल मिलाकर के जो कमियां हैं वो जिला बेसिक शिक्षा अधिकारियों को वापस प्रेषित की जा रही हैं और उन कमियों को जल्द से जल्द सॉर्ट आउट किया जाए और उसके बाद आगे की कार्रवाई सुनिश्चित की जाएगी। तो कुल मिलाकर के दोस्तों ये जो जानकारियां थी ये पुरानी है, लेकिन आप सभी को बता दें इस तरीके की लापरवाहियां आपको नहीं बरतनी है, अन्यथा आप सभी लोगों के Documents Verification में ही डिले देखने को मिलेगा और इसका डिले होने का मेन कारण और मेन नुकसान आप सभी का होगा कि आपकी सैलरी में उतनी ही डिले देखने को मिलेगी। तो कुल मिलाकर के 12,460 शिक्षक भर्ती से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण जानकारियां Documents Verification को लेकर के जो निकलकर सामने आ रही थी, हमने आप सभी को वीडियो के माध्यम से डिस्कस किया। उम्मीद करते हैं जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें आगे की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए सभी साथियों को जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।